विरह भुवंगम तन बसे, मंत्र न माने कोय। राम वियोगी ना जिए जिए तो बौरा होय। विरह भुवंगम, विरह का भुजंग, विरह माने वियोग का, सतगुरु के वियोग का, भुवंगम माने भुजंग, भुजंग माने सर्प, सर्प माने सांप, तन माने शरीर में, बसय माने निवास कर रहा है। मंत्र न माने कोई, वो किसी भी मंत्र को नहीं मान रहा है, वो तंत्र मंत्र का प्रभाव उस पर नहीं पड़ रहा है। राम वियोगी ना जिए जिए तो बौरा होए, राम का वियोगी जीवित नहीं रह सकता। विरह भुवंगम पैठिके किया करे जय घाव, साधु अंग न मोरही ज्यों भावे त्यों खाव। प्रस्तुत साखी में कबीरदास जी कहते हैं कि विरह रूपी सर्प ने शरीर के अंदर बैठ करके कलेजे में ऐसा घाव कर दिया है, फिर भी जो साधु हैं वो अपने अंग को नहीं मोड़ेंगे। वह कहते हैं कि जैसे ज्यों भावे त्यों खाओ, जिस प्रकार तुझे अच्छा लगता है उस प्रकार तू खा ले स्वेच्छानुसार। विरह का मतलब वियोग, भुवंगम का मतलब सर्प, बैठ के मतलब बैठ के, किया माने किया, करेजे माने कलेजे में, घाव माने घाव, साधु माने साधु, अंग माने अंग को, न मोरही माने नहीं मोड़ेंगे, ज्यों भावे त्यों खाओ, जैसा जिस प्रकार अच्छा लगता है उस प्रकार से खाए। चकई बिचुरी रैन की आई मिले परभाती, जे नर बिचुरे राम सोते दिन मिले न रात। चकई बिछड़ी रैन की, रात की बिछड़ी हुई चकवी, रैन माने रात्रि, आई मिले परिभात, प्रभात काल में वो आकर के मिलन उसका हो जाता है। लेकिन जेनर, जो नर, जो मनुष्य, जो पुरुष, जो आदमी बिछुरे राम सो, राम से बिछड़ जाता है, ते दिन मिले न रात, ना वो रात्रि में मिल पाता है और ना तो उसका मिलन दिन में हो पाता है। रात्रि की बिछड़ी हुई चकवी अपने चकवा से प्रभात काल में मिल जाती है, परंतु जो मनुष्य राम से बिछड़ जाता है ना तो वो दिन में मिलता है न रात में मिलता है, अर्थात उसका मिलन ही नहीं हो पाता है।
हृदय भीतर दौ बलै धुआँ न परगट होय, जाके लागी सो लखै कै जिहि लाई सोय।
हृदय का अर्थ है हृदय, दिल, भीतर माने अंदर, दौ माने दावाग्नि यानी कि अग्नि, ज्ञान रूपी अग्नि, बलय माने जल रही है, धुआँ न प्रगट होए, धुआँ प्रकट नहीं हो रहा है। जाके लागी जिसके लगी है, सो माने वही, लखई माने देखता है, कै माने अथवा, जिह माने जिसके, लाई माने लग चुकी हो, जिसके अंतःकरण में हो, सोई माने वह, वही देखता है। कबीरदास जी कहते हैं कि हृदय भीतर दौ बलें, कि ईश्वर प्रेमी के हृदय में विरह की दावाग्नि जलती रहती है और धुआँ प्रकट नहीं हुए, इसके भीतर से निकलने वाला धुआँ बाहर प्रकट नहीं होता। इस आग की जलन की अनुभूति या तो वो करता है जिसने इसे जलाया है, अथवा वो करता है जिसके अंदर जल रही है। दो ही प्रकार के व्यक्ति कर सकते हैं। व्यतिरेक और विभावना अलंकार है।
बिरहिनी उठे भुई परे दर्शन कारण राम, मुए दर्शन देहुगे सो आवे की काम।
विरहिणी उठे भूई परे, विरहिणी आत्मा उकसती है, फिर भूई परे, फिर गिर पड़ती है प्रिय के प्रेम में। दर्शन कारण राम, हे राम आपके दर्शनों के कारण। मुए माने मृत होने पर, मुए माने मृत होने पर दर्शन देहोगे, यदि आप दर्शन देंगे सो आवे कोने काम, वो दर्शन कोने काम आएगा, किस काम आएगा? यदि मैं ही मर ही गई तो उस दर्शन से क्या लाभ होगा? विरहिणी का अर्थ है विरहिणी आत्मा, दर्शन मतलब दर्शन, मुए मतलब मरने के बाद।
मुए पीछे मती मिलो कहे कबीरा राम,
लोहा माटी मिली गया तब पारस कौने काम। मुए माने मृत्यु के, पीछे माने पश्चात, मत मिलो मत बुद्धि, मत माने बुद्धि, मिलो मिले। कहा है कबीरा राम, कबीरदास जी राम से कहते हैं कि लोहा माटी मिल गया, यदि लोहा मिट्टी में ही मिल जाए तो पारस कौने काम, पारस पत्थर की क्या औकात है, उस वो उससे मिलने से क्या लाभ है। पारस एक पत्थर होता था जो लोहे में स्पर्श कराने से वो स्वर्ण बन जाता था लोहा। तो वही कह रहे हैं कबीरदास जी, भगवान से विनय करते हुए कह रहे हैं कि मुए पीछे मत मिलो कहा है कबीरा राम। कबीरदास जी कहते हैं कि हे राम, मरने के बाद दर्शन देने से क्या लाभ है, दर्शन देने मत आना। लोहा माटी मिल गया, जब से एक लोहा अर्थात शरीर मिट्टी में मिल गया तब इस दर्शन से क्या मतलब। बस उसी प्रकार जैसे एक लोहा मिट्टी में मिल जाए तो पारस पत्थर उसको स्पर्श कराने से कोई लाभ नहीं है, उसी प्रकार शरीर की मृत हो जाने पर आपके दर्शन का कोई लाभ नहीं है। लाभ देना है दर्शन तो आप जीवित अवस्था में दें।
मारा है मर जाएगा बिन सर थोथी भाली, पराग करा है बिरछ तल आजु मरे के काल।
कबीरदास जी कहते हैं कि जो बिना शर का, बिना फल वाला, बिना मूठ वाला, थोथी माने कोरी, भाली माने भाला या बाण, कोई नुकीला पदार्थ, मारा है, मारा है, वो वृक्ष के नीचे पड़ा पड़ा पुकार रहा है। परा करा है वृक्ष तल, वृक्ष के नीचे पड़ा पड़ा कराह रहा है, तड़प रहा है, आज मरे के काल। इसलिए उसका लगभग मरना निश्चित है, वो चाहे आज मर जाए या कल, अर्थात बिना शर के अनी निकाली गई नहीं जा सकती है, इसलिए उसका मरना लगभग निश्चित है। जो बिना शर का, बिना फल वाला बाण मारा गया है, वृक्ष के नीचे पड़ा हुआ पुकार रहा, कराह रहा, पीड़ा से कराह रहा है, बिना शर के अनी निकाली नहीं जा सकती, इसलिए उसका मरना लगभग निश्चित है। वो आज मरता है या कल, अर्थात अधिक दिनों तक उसे जीवित रहने की उम्मीद नहीं है। मारा है मरी जाएगा, यानी आपने जो बाण मारा है बिना सर वाला, तो एक मनुष्य वो पक्का ही मर जाएगा, क्योंकि इसमें इसमें कबीरदास जी ने साखी में ज्ञानोपदेश के गहन प्रभाव को बाण की नोक की आंतरिक चुभन से व्यंजित किया है।
ज्ञानोपदेश के गहन प्रभाव को, यानी यहाँ पे बताया गया है कि जो बिना सर का बाण है, ज्ञान को बिना सर का बाण, बिना नुकीले पदार्थ वाला, बिना मूठ के बाण को बताया है। परा करा है वृश्चल। तो अब जिस साधक के वो प्रभाव रूपी ज्ञानोपदेश प्रभाव रूपी बाण लगा है, वो पड़ा हुआ कलाह रहा है। कलाह मतलब कि वो जब तक कर रहा है परमपिता परमेश्वर का, उसको मोक्ष की प्राप्ति होनी ही होनी है, वो चाहे आज हो जाए चाहे काल हो जाए। इसीलिए कबीरदास जी कहते हैं कि मारा है मर जाएगा बिनसर थोथी भाली। कबीरदास जी यही कहते हैं कि मारा है मर जाएगा, कि आपने उपदेश रूपी बाण जो दिया है ज्ञानोपदेश रूपी, तो वो उसको मोक्ष को प्राप्त कर जाएगा। बिनसर थोथी बाल, जिसमें शर नहीं है, बाण नहीं है, जिसमें मूठ नहीं है, और वो इस उपदेश को ग्रहण कर रहा है बिरिश, अर्थात गुरु के आश्रय में, गुरु की छाया में। तो आज मोक्ष को प्राप्त हो अथवा कल उसको मोक्ष तो मिलनी ही मिलनी।
कबीर गुरु गरवा मिला, मिल गया टैलोन, जाति पाति कुल सब मिटे, नाम दरोगे कौन। कबीरदास जी कहते हैं कि गुरु गरबा मिला, गौरव से युक्त, गरबा का अर्थ है गौरव से युक्त गुरु मिला मुझे, मिल गया आटे लोन। ठीक उसी प्रकार हम और यानी गुरु और शिष्य उसमें इस प्रकार एकाकार हो गए जैसे आटा में नमक, ठीक उसी प्रकार एकाकार हो गए। जाति पाति कुल सब मिटे, उनके जाति पाति परिवार कुल वंश सब मिट गया, अर्थात उसका कुछ नहीं बचा, वो तो एकाकार हो गए, उसमें कोई जात नहीं, कोई वंश नहीं, कोई कुल नहीं है। नाव धरोगे कौन। अब कबीरदास जी कहते हैं कि इस दशा में किस नाम से पुकारोगे, क्योंकि साधक और गुरु यानी गुरु और शिष्य दोनों नमक के समान है। जिस प्रकार आटे में मिला हुआ नमक दिखाई नहीं देता, उसी प्रकार गुरु के ज्ञान में मिला हुआ शिष्य भी दिखाई नहीं देता। गुरु भी शिष्य, शिष्य भी गुरु एक जैसा दिखाई देता, दोनों एकाकार हो जाते हैं, इसलिए किसी को पता करना मुश्किल हो जाता कि कौन गुरु कौन शिष्य। इस कारण कबीरदास जी कहते हैं कि नाव धरोगे कौन, उसको किस नाम से पुकारोगे। कबीरदास जी कहते हैं कि गुरु गौरवान्वित मिला, गौरवशाली मिला, तो शिष्य उसी प्रकार मिल गया जैसे आटे में नमक। अब उसमें जाति पांत सब खंडित हो गए हैं, खत्म हो गए हैं, अब उनका नाम क्या रखा जाएगा, अर्थात उन्हें किस नाम से पुकारा जाएगा।
जाहु वेद घर आपने तेरा किया न होय, जिन या वेदन निर्मयी भला करेगा सोय।
कबीरदास जी कहते हैं इस साखी में हाँ।
प्रस्तुत साखी में वेद के दो अर्थ हैं। एक तो वेद का अर्थ है वेद, शास्त्रों वाला वेद, ग्रंथ, और दूसरे वेद का अर्थ है वेदना। तो कबीरदास जी कहते हैं कि जाहु वेद घर आपने, वेद अर्थात वेदना, हे दर्द, हे वेदना, तुम अपने घर को जाओ, तेरा किया न हो, तुम्हारा किया हुआ नहीं होगा। जिन या वेदन निर्मयी, जिन माने जिसने, या माने इस, वेदन माने दर्द को, निर्मयी माने निर्माण किया है, बनाया है, भला करेगा सो वही ब्रह्म भला करेगा। और दूसरा अर्थ वेदों के अर्थ में वेद से कहते हैं कि हे वेद, तुम अपने घर को जाओ, क्योंकि तुम मेरा भला नहीं कर सकते। मेरा भला तो वो करेगा जिसने इस वेदों का निर्माण किया है, वही भला करेगा। Please subscribe my channel and share like.